नमस्कार, 80 News इंडिया में आपका स्वागत है, मैं यश्मीन अलिगर्धाना इगलास सिर्फ गाउ में 6 वर्षे बच्चे के साथ कुकर्व की एजानी के घट्ना का मामला सामने आया है बतादे 16 वर्षे अमीत की दोबारा 6 वर्षे बच्चे के साथ उसका data को अन्चाम दिया गया हैवानियत के इस खौफनाग नजारी को उसका छोटा भाई दीबार के पीछे चुपकर देख रहा था इस दोरा दरिंदा लड़का उसके भाई के साथ जबजबज़स्ती कुकर्म कर रहा था तो उसका बड़ा भाई दर्ड से तड़ता रहा वहीं आरूपी लड़के ने बच्चे को पैसे का लालज देखर बच्चे के साथ कुकर्म करके आरूपी फरार हो गया आरूपी लड़के की जाने के बाद उसका छोटा भाई अपने बड़े भाई के पास आया और उसे लेजा कर घर पहुँच गया वहाँ जाकर चार वर्षे छोटे भाई ने सारा वाकिया अपने परिवार को सुनाया ये सुनका सब के होश उल गए परिवार ने तुरंग पीड़ित छे वर्षे किशोर से घटना की सारी जानकारे ली तो किशोर ने बताया की पांच रुपी देखकर उसने हमें लालज दिया और खेल खेल में गाउन के ही लड़के ने उसके साथ ऐसी हरकत की जब सारी चाहनकारी छे वर्षे बालक ने अपने परिवार को बताई तो उनके पहरु तरे जमीन के सक गई पड़ोसी लड़के अमिक के द्वारा बच्ची के साथ को कर्म की जाने की शिकायत लेकर परिवार बच्चे संग थाने पहुंचे और पुलिस को लिखित में शिकायत देते हुए कारवाही की मांगी तो थाने आई आई आपको आपने सिकायत दी है क्या बुल रही है पुल रही है क्या बुल रही है क्या होना चाहिए इसे आरभी अकलाब अज दिलांग चोब्री से तैईस को थाना टपल चेतर में एक नावाली पच्ची के साथ गलत करित करने की सुचना पराप्तू थी अलिगर के धाना बला चेतर में एक विवाहिता ने फांसी के फंदे पर लटक कर जिंदगी समाप कर दी मरतक महिला के पिता ने दहेच प्रितारेट के चलती सस्राल पक्ष के लोगों पर हत्या का रोप लगाती हुए पुलिस को सुचित किया सुचना पर पहुँचे पुलिस ने मरतक महिला के शख को कब से मिले कर पोस्माटम के लिए भेजा वही मरतक महिला के पिता ने बताया कि सस्राल पक्ष के लोग उसकी बेटी को आए दिन प्रितारेट करते रहते थे जहें इसका थाना देते थे और कई बार उसको घर से भी निकाल दिया गया था इसी तरह कुछ दिन पहले बीच सस्राल पक्ष के लोगों ने मारपीट करके महिला की बुआ के खट छोड़ गए थे अरोबे की सस्रालियों से परिशान होकर महिला ने फांसी लगा कर जान दे ली वही माय के पक्ष के लोगों का रो रो कर बुरा हाल है घर में मादम पस्रा हुआ है परिवान ने पुलिस से मदद की गवाहा लगाए हैं माय पुलिस का कहना है कि साक्षो के आदा पर करवाही की चांच की जाएगी तो बहन की दुपान है रोड पर यहां रात को आज वजे वो लोग मतलब यहीं छोड़ गए इस लड़की तवारी और मतलब पुछ कहके नहीं गए और उसके बाद में वो लड़की आ रही इसने दो चार वार फॉन किया है लेकर नहीं आई लेने के लिए अच्छा तीस र बुजर्ग दुकानदार को अपने खाने के पैसे मांगना भारी पड़ गया पैसे मांगने पर दबंग उगर हो गया और अपने आपको पुलिस का मुख्पिर बताते हुए दबंग ने बुजर्ग दुकानदार का सामान फैंक दिया जिसमें बुजर्ग दुकानदार का ल मैंने उसको पिछले उधार के बारे में याद हिलाया और कहा और कि पिछला बकाया है तो दबंग ने कहा कि हां अभी 물ियानी खिलाओ हम तुम्हे पिछला भी उधार दे देंगे बिरियानी के बाद भे दबंग बिना पैसे दिये वापत जाने लगा तब बुजरुग ने उ क्या मामले का है? ची का है? आज क्या हुआती? आज क्या हुआती है? इस बाद तो जो ранुटिपी निपेस है अद्वार्ण बुर्याने पेस्तामित नाहां देखेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगे . तो उर्ण पूर्ण सब्सक्रारा टोप बिर्यानी फेख़कें आपकी पूरी ? अलिगर में गौशालाओं का बुरा हाल है अधिकारी सुनने को तया नहीं है गौशालाओं में आपारा गौवच को रखवा दिया गया है शुरुवात में गौवच के भरण पोशल के लिए खुराख मिलती रही थी लेकिन गौशालाओं प्रबंदकों को जूटे अश्वासन दिये गए जब तक सीवियो के पी वार्षने रहे तब तक 30 रुपे प्रतिगाई प्रतिदिन देर सबेर ही सही भरण पोशन अनुदान मिलता रहा लेकिन उनके रिटायर होते ही अनुदान बंद कर दिया गया पिछले तीन साल से स्वामी रामतीर्त गोधाम में करीब एक हजार आवारा गौवच बेहाल है उनके खाने के लाले पड़े हैं स्वामी रामतीर्त गोधाम के संचालक राकेश कुमार बताते हैं कि तीन बश्चों से भरण पोशन की राशी नहीं मिल रही है उनने कहा कि गोशाला को इस हालत में देख बंद करने के लिए विवश हैं उनके उपर लगे आरोपो को लेकर कहा कि गोवच को चुराने के हम पर आरोप लगाए गए लेकिन हमने उसके बाद भी कुछ नहीं कहा हम अपना काम इमानदारी से करते आए हैं और गोवच का ख्याल रखते आए हैं लेकिन लगाए गए आरोपों से वे आहत हैं और अब गोवच को बेवापस करना चाहते हैं उन्होंने कहा है कि जलाकृष्चासन और मुख्यमंत्री पोटल पर अने को बार शिकायत रच कराए गई लेकिन कोई सुनबाई नहीं हुई है गोषाला कर्स में डूबी हैं इसलिए सुआमी रामतीर्त गोधाम के संचालक ने करीब एक हजार गोवच को वापस लेने की प्रातना मुख्यमंत्री जिलाधिकारी से की है मुख्यमंत्री और जिलाधिकारी से की है देखिए तकलीफ तो हमें तो बड़ी खुशी थी कि भगवान ने हमें ये सेवा का मौका दिया और एक हजार गववंज हमारे राम तीर्थ गवधामों में सेवा पा रहा है हमें तो बड़ा गर्ब था लेकिन ये प्रशासन का रवया बहुत खराब रहा है इन्होंने हमारी ये गवशाला नहायत इमानदार पुराने गवभक्त बावा बावुराम के उपर आरूप किया कि आप दाए बेच देते हैं और ये गाए वो नहीं है एक सो नौ गाए देने के बाद में आपने हमसे रिश्वत मांगी जो हम पूरी नहीं कर पाए तो आपने फाइल रिकॉ गवशाला के लिए करने के लिए हमने गवरक्षा अभियान नहीं चलाया हमारे गवरक्षा अभियान का मतलब है गाए पहले अपने घर में घर के बाद में गली में गली के बाद महले में महले के बाद शहर के बाद पूरे अपने जिले में जिले के बाद पूरे देश में पूरे दुनिया में चले हम तो उस गती से अपना गवरक्षा भियान चलाना चाते थे। सरकार के लिए नियत थी अपने यूगी सरकार की तरफ से पी-पी-पी मौडल के उपर गवगतों को जोडने के लिए अख़वारों में पड़ा था तो हम तो उसी मौडल से पहले ही काम कर रहे थे हमें तो पहले ही चैन कर लिया था मिस्टर केपी वार्ष ने इनके सीवियों ने और हमको एक हजार गायों की सेवा दे दी थी तो अब हम बजाए कि हमें प्रोजसाहन दे हमें इन्होंने हतो हताच कर दिया हमारे उपर आरूप जूटे और हमारे इन्होंने जो इनका 30 रुपए प्रती दिन प्रती गाय के इसाब से खाना खुराक के लिए गाय को मिलता है वो भी बंद कर दिया तो इतना अपमानित होकर तो हम कम से कम काम नहीं कर सकते हमारा कोई स्वार्थ नहीं है हम तो वोलेंटियर हैं हम तो अपन दिवस और क्या-क्या हर जगा हमने अपनी बात रखी लेकिन कोई सुनवाई नहीं है हमारी वीडियो पसंद आने पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें